नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। साइबर क्राइम को लेकर patna हाईकोर्ट सख्त, आरोपी की जमानत याचिका खारिज। हाईकोर्ट ने कहा, nawada को दूसरा जामताड़ा नहीं बनने देंगे। लोगों को ठगने के लिए 28 पन्नों का मोबाइल नंबर पकड़े जाने के एक मामले में patna हाईकोर्ट ने सख्त रुख अपनाते हुए शिव कुमार की जमानत याचिका खारिज कर दी है। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा है कि इन दिनों साइबर क्राइम के मामले बढ़ रहे हैं। अपराधी आम लोगों को फोन करके उनसे बैंक का डिटेल्स लेकर ठगने का काम कर रहे हैं। शिव कुमार की अग्रिम जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस संदीप कुमार ने याचिकाकर्ता को एक सप्ताह के भीतर सरेंडर करने का आदेश दिया है। आत्मसमर्पण नहीं करने की स्थिति में nawada के एसपी को याचिकाकर्ता समेत सभी अभियुक्तों को गिरफ्तारी के लिए जरूरी कदम उठाने का आदेश कोर्ट ने दिया है। कोर्ट ने अपने आदेश में nawada के एसपी को केस के आईओ को कारण बताओ नोटिस जारी करने को कहा है। कोर्ट ने पूछा है कि आखिर इस मामले की अभियुक्ति की गिरफ्तारी अब तक क्यों नहीं हुई है, जबकि मामला 2020 का है। कोर्ट ने एसपी से यह जानकारी मांगी है कि आरोपियों की गिरफ्तारी को लेकर अब तक क्या कार्रवाई की गई है, क्यों नहीं इनकी गिरफ्तारी हुई है। कोर्ट ने कड़ी टिप्पणी करते हुए कहा कि इस तरह के अपराध वारसलीगंज पुलिस थाना क्षेत्र में हुआ है। कोर्ट nawada को दूसरा जामताड़ा बनने की अनुमति नहीं देगा। बीपीएससी में अधिकतम उम्र सीमा में छूट मामले पर सुनवाई पूरी, patna हाईकोर्ट ने फैसला सुरक्षित रखा। इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है। patna हाईकोर्ट में Bihar Public Service Commission की परीक्षा में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों को उम्र सीमा में छूट देने के मामले में सुनवाई पूरी हो गई है। हियरिंग के बाद उच्च न्यायालय ने फैसला सुरक्षित रखा है। जयदीप अभय और अन्य की ओर से दायर रिट याचिकाओं पर जस्टिस चक्रधारी saran सिंह ने सभी पक्षों का बहस सुनने के बाद निर्णय को सुरक्षित रखा है। याचिकाकर्ताओं की ओर से कोर्ट को बताया गया है कि राज्य में पिछले 15 वर्षों से लोक सेवा प्रतियोगिता परीक्षा को हर साल लेने की जगह 2-3 वर्षों की परीक्षा एक साथ संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित किया जाता है। हर साल बहाली के लिए परीक्षा आयोजित नहीं होने के कारण अभ्यर्थियों को परीक्षा में बैठने का समान अवसर नहीं मिलता है। याचिकाकर्ताओं का कहना है कि परीक्षा में शामिल होने की उम्र सीमा खत्म होने के बाद अभ्यर्थियों को परीक्षा में शामिल होने का अवसर प्राप्त नहीं होता है। उन्हें समान अवसर नहीं मिलने के कारण उनके साथ न्याय नहीं हो पाता है। अगर हर वर्ष परीक्षा का आयोजन किया जाता तो कैंडिडेट्स को पूरा अवसर मिलता। साथ ही संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित करने पर अवसर कम मिल पाएंगे।
Bihar में प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए मिलेंगे 3 लाख, नीतीश सरकार का बड़ा ऐलान। Bihar सरकार अब प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए 3 लाख रुपए देगी। परिवहन विभाग ने इसको लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी है। अधिसूचना के मुताबिक प्रखंडों में प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए 50% या अधिकतम 3 लाख रुपए का अनुदान दिया जाएगा। इस योजना का लाभ ऐसे प्रखंडों को मिलेगा जहां पर पेट्रोल पंप और सर्विस सेंटर के अलावे एक भी मोटर वाहन प्रदूषण जांच केंद्र नहीं है, यानी योजना का लाभ प्रदूषण जांच केंद्र विहीन प्रखंडों को मिलेगा। परिवहन विभाग के सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए जिला परिवहन कार्यालय में आवेदन देना होगा। इसके लिए जल्द ही विभाग के वेबसाइट पर विज्ञापन का प्रकाशन होगा। विज्ञापन प्रकाशित होने के 15 दिनों के अंदर आवेदन जमा करनी होगी। आवेदन करने वाले स्थायी निवासी होंगे। शैक्षणिक योग्यता के आधार पर चयन किया जाएगा। एक प्रखंड के लिए एक से अधिक आवेदन प्राप्त होने पर उच्च शैक्षणिक योग्यता वाले व्यक्ति को प्राथमिकता मिलेगी। यदि शैक्षणिक योग्यता एक है तो अधिक उम्र वाले व्यक्ति को प्राथमिकता दी जाएगी। Bihar में लगातार नीचे जा रहा पारा, इन 14 जिलों के लिए बारिश का अलर्ट जारी। Bihar में बीते दिनों हुई बारिश के बाद से मौसम अब ठंडा लगने लगा है। अब रात और सुबह में हल्की ठंड का एहसास होने लगा है। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर पश्चिम हिस्से पर स्थित चक्रवाती हवा शिफ्ट होकर पूर्वी उत्तर प्रदेश के ऊपरी हिस्सों पर एक्टिव हो गई है। इसका असर Bihar के उत्तर पूर्वी और उत्तरी मध्य हिस्से पर दिखाई देगा। मौसम विभाग ने sitamarhi, madhubani, muzaffarpur, samastipur, supaul, अररिया सहित 14 जिलों में तेज हवा के साथ हल्की बारिश होने की आशंका जताई है। इधर patna, गया सहित 24 जिलों में मौसम शुष्क रहेगा। इस दौरान कुछ स्थानों पर बादल छाए रहेंगे। पप्पू ने कांग्रेस को दिया समर्थन, बोले कांग्रेस जहां चुनाव लड़ेगी जाप साथ देगा। विधानसभा उपचुनाव से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर patna से सामने आ रही है। Bihar के राजनीतिक गलियारे में नए सियासी समीकरण बनते दिखाई दे रहे हैं। जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष पप्पू यादव ने कांग्रेस को समर्थन देने का ऐलान किया है। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने कहा कि कांग्रेस जहां कहीं भी उम्मीदवारी देगी उनकी पार्टी उनका समर्थन करेगी। दरअसल कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मदन मोहन झा ने जाप सुप्रीमो पप्पू यादव को पत्र लिखते हुए समर्थन की मांग की थी और अब पप्पू यादव ने भी दरियादिली दिखाते हुए कांग्रेस से नजदीकियां बढ़ा ली है। जैसे जैसे तेजस्वी यादव कांग्रेस से दूर जा रहे हैं, पप्पू यादव कांग्रेस के करीब आते जा रहे हैं। Bihar में महापर्व छठ को लेकर तैयारी शुरू, 1400 नदी घाट और 3000 तालाब तैयार करेगी सरकार। दुर्गा पूजा के खत्म होने के साथ ही नगर विकास एवं आवास विभाग ने छठ महापर्व को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। करीब 1400 नदी घाट व 3000 तालाबों को छठ से हफ्ते भर पहले तैयार कर लिया जाएगा। नवंबर के दूसरे हफ्ते में ही महापर्व को देखते हुए विभाग ने सभी नगर निकायों को दीपावली तक गंगा घाट तैयार कर लेने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही स्थानीय तालाब व पोखरों को भी अच्छे से साफ सफाई कराई जाएगी। गायों को घाटों के आसपास गंदगी फैलाने पर रोक लगने तथा कचरा इकट्ठा करने को लेकर डस्टबिन की व्यवस्था किए जाने के निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही स्थानीय तालाब व पोखरों को भी अच्छे से साफ सफाई कराई जाएगी। विभाग के मुताबिक सूबे के सभी नगर निकायों में मिलाकर करीब 1400 नदी घाट व 3000 तालाबों को साफ सफाई कर सुदृढ़ करने के निर्देश दिए गए हैं। उनके संपर्क पथों को भी पक्का या समतल कराया जाएगा ताकि छठव्रतियों को आने जाने में कष्ट न हो। अधिकतर नगर निकायों ने इसको लेकर टेंडर प्रक्रिया शुरू कर दिए जाने की जानकारी विभाग को दी है। राष्ट्रपति के लिए जमीन से लेकर आसमान तक ठहरा ट्रैफिक, कड़े पहरे के बीच Bihar से लौटे दिल्ली। राष्ट्रपति कोविंद के आगमन को लेकर patna की पूरी ट्रैफिक व्यवस्था को बदल दिया गया था। गुरुवार को हार्डिंग रोड और इससे जुड़े कई सड़कों की ट्रैफिक सुबह 2 घंटे के लिए पूरी तरह बंद कर दिया गया था। कार्यक्रम समाप्ति तक आम वाहनों का परिचालन पूरी तरह बंद रखा गया था। आर ब्लॉक आरओबी के ऊपर से हार्डिंग रोड की तरफ नो एंट्री रखी गई थी। इधर से आने जाने वाले वाहनों को दूसरे रूटों से भेजा गया था। शुक्रवार को महामहिम तय कार्यक्रम के तहत महावीर मंदिर और patna साहिब गुरुद्वारा गए। इस दौरान हरमंदिर साहिब में राष्ट्रपति 20 मिनट रुके और उसके बाद वहां से ओल्ड बाईपास और चिरैया टांड होते हुए सुबह 9 बजे महावीर मंदिर पहुंचे। वहां से महामहिम फ्रेजर रोड, डाक बंगला चौराहा, जेपी गोलंबर, डीएम आवास और कारगिल चौक होते हुए गांधी मैदान स्थित खादी मॉल पहुंचे और वहां से वापस राजभवन लौटे। इस क्रम में जहां जहां से राष्ट्रपति का काफिला निकला वहां 1 घंटा पहले ही सामान्य वाहनों का परिचालन पूरी तरह बंद कर दिया गया था। ड्रग्स केस में फंसी अनन्या पांडे की कहानी, फ्लॉप फिल्मों की एक्ट्रेस लेकिन अकूत संपत्ति की मालकिन, मुंबई में है आलीशान घर। बॉलीवुड में फैले ड्रग्स के रैकेट में अब एक्ट्रेस अनन्या पांडे भी फंसती हुई नजर आ रही है। एक्टर चंकी पांडे की बेटी अनन्या के घर पर गुरुवार को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी ने दबिश दी थी। अनन्या को एनसीबी के दफ्तर में पूछताछ के लिए बुलाया गया था। उन्हें फिर से शुक्रवार को फिर से पूछताछ के लिए बुलाया गया है। आइए हम आपको बताते हैं कि क्या है अनन्या पांडे की कहानी। अनन्या पांडे फिल्म एक्टर चंकी पांडे की बेटी है। अनन्या ने अभी केवल 3 फिल्मों में काम किया है। बॉलीवुड में स्टार किड्स यानी कि फिल्मी सितारों के बच्चों को मौका देने के लिए मशहूर करण जौहर ने उन्हें सबसे पहले सिनेमा के पर्दे पर उतारा था। करण जौहर की film students of the year 2 से अनन्या ने फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया था। उसके बाद वे कार्तिक आर्यन, भूमि पेडनेकर के साथ फिल्म पति पत्नी और वो 2 में दिखाई दी। पिछले साल यानी कि 2020 में अनन्या पांडे शाहिद कपूर के भाई ईशान खट्टर के साथ फिल्म खाली पीली में नजर आई थी। अनन्या पांडे की 3 फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। लगातार 3 फिल्में पिटने के बावजूद अनन्या पांडे अकूत संपत्ति की मालकिन है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अनन्या पांडे की संपत्ति तकरीबन 75 करोड़ रुपए की है। मुंबई के खार वेस्ट इलाके में उनका आलीशान घर है। इसी घर में एनसीबी ने छापेमारी की थी। अनन्या पांडे अपने घर की तस्वीरें सोशल मीडिया की साइट्स पर डालती रही हैं। दरअसल एनसीबी कह रही है कि आर्यन के व्हाट्सएप चैट से अनन्या के तार जुड़े हैं। एनसीबी ने अनन्या का फोन जब्त कर लिया है। पूछताछ के लिए अनन्या एनसीबी दफ्तर में पिता चंकी पांडे और एक वकील के साथ पहुंची थी। हम आपको बता दें कि अनन्या और शाहरुख के बेटे आर्यन के बीच अच्छी दोस्ती है। Bihar में कोरोना की तीसरी लहर को लेकर तैयारी, सरकारी स्कूलों में बीमार बच्चों की होगी तलाश। दरअसल कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को देखते हुए वैज्ञानिकों ने पहले ही अलर्ट कर दिया है, जिसको देखते हुए स्वास्थ्य विभाग भी लगातार अपनी तैयारी में जुटा है। जिले के सरकारी स्कूलों में पढ़ाई शुरू हो चुकी है। ऐसे में तीसरी लहर से बच्चों को बचाने के लिए स्वास्थ्य महकमा विशेष अभियान चलाने जा रहा है। इसमें सरकारी स्कूल में बीमार बच्चों की तलाश की जाएगी। स्वास्थ्य विभाग की ओर से कक्षा 8 तक के सरकारी स्कूल के बच्चों की सेहत सुधारने के लिए अभियान अगले सप्ताह से शुरू करने का फैसला लिया गया है। 5 सांसदों ने फर्जी जाति प्रमाण पत्र बनवाकर लड़ा चुनाव, जीतन राम मांझी ने इन नेताओं पर लगाए गंभीर आरोप। हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने आरोप लगाया है कि देश के 5 सांसद फर्जी जाति प्रमाण पत्र बनाकर अपने क्षेत्र में सांसद बने हुए हैं। लोकसभा, विधानसभा, जिला पार्षद, पंचायत समितियों व निकाय के अन्य चुनावों में फर्जी जाति प्रमाण पत्र के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की सदस्यता रद्द कराने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर आयोग के गठन किया जाए। जीतन राम मांझी ने सभी की सदस्यता रद्द कर सभी के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराकर कार्रवाई कराने की भी मांग की है। वे बुधवार को नई दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक के बाद मीडिया को संबोधित कर रहे थे। तो आज की सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।